श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और नया वीडियो लेके आया हूँ। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या भगवान हमें भी याद करते हैं। मेरे से कई सारे लोग प्रश्न करते हैं कि हम भगवान को याद करते हैं, क्या भगवान भी हमें याद करते हैं? अगर करते हैं तो कैसे पता चले? तो दोस्तों, मेरे भाई बहन, मैंने इस पर पहले भी एक वीडियो बनाया था कि क्या भगवान हमारी पुकार सुनते हैं। उसमें श्री कबीरदास जी कहते हैं कि चींटी के पग नूपुर बाजे तो भी साहिब सुनता है। चींटी कितनी छोटी है, लेकिन अगर हम उसके पैरों में घुंघरू बांध दें और वो चले तो भी भगवान उसके घुंघरुओं को, नूपुर की आवाज़ को सुनता है। तो हाँ, भगवान हमारी पुकार सुनता है। तो भगवान हमें याद करता है, इसका पता कैसे चले? तो देखिए, अगर आपको भगवान को याद करके उनकी कथा सुन के आपकी आंख से आंसू आ जाएं तो समझ लेना उन तक संदेश पहुंच गया है। मुरारी बापू बताते हैं। तो चलिए आपको एक महाभारत की कथा और सुनाऊं, जिससे पक्का हो जाएगा कि भगवान हमें याद करते हैं। एक बार की बात है, भगवान श्री कृष्ण ध्यान मुद्रा में बैठे थे और युधिष्ठिर जी श्री कृष्ण के पास गए और हाथ जोड़कर खड़े हो गए। युधिष्ठिर जी सोचते हैं, अरे पूरा जगत तो भगवान का ध्यान करते हैं, लेकिन आज भगवान खुद ध्यान में बैठे हैं, किसका ध्यान कर रहे हैं? भगवान पलंग पर बैठे हैं, उनकी श्याम सुंदर छवि है, शरीर से तेज बरस रहा है, दिव्य अंग है, पीतांबर धारण किया हुआ है, भगवान के वक्षस्थल पर कौस्तुभ मणि शोभा पा रही है। ये मनोहर सुंदर झांकी तीनों लोकों में कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी। पहले तो युधिष्ठिर जी ने खूब दर्शन किए हैं भगवान के और फिर पास आए हैं। पास आने के बाद भगवान की जब आंख खुली तो युधिष्ठिर जी मुस्कुराने लगे और कहते हैं, भगवान, महाभारत युद्ध पूरा हुआ और आपकी कृपा से हमने विजय को पाया है, हम जीत गए हैं भगवान, और आपने हम पर दया की कि हम धर्म से भ्रष्ट नहीं हुए। बहुत सारी बातें की, लेकिन भगवान श्री कृष्ण कुछ नहीं बोले। मानो उस समय भी भगवान ध्यान मगन हैं।
युधिष्ठिर जी ने कहा, भगवान एक बात बताइए, सारी दुनिया आपका ध्यान करती है और आप किसका ध्यान कर रहे हो? माधव, आपके रोंगटे खड़े हैं, शरीर जरा भी नहीं हिलता, आपकी बुद्धि और मन भी स्थिर है। आपका यह विग्रह काठ, दीवार और पत्थर की तरह निश्चेष्ट हो रहा है, हिलडुल नहीं रहा। जहां हवा नहीं है उस स्थान में जैसे दीपक की लौ कांपती नहीं, एक तार जलती रहती है, उसी तरह आप भी स्थिर हैं। ऐसा लग रहा है जैसे आप नहीं कोई पत्थर की मूर्त है। अरे प्रभु, आप ही तो इस दुनिया को बनाने वाले हैं, आप ही सबके कारण हैं, आप ही सबका अंत हैं, सबके आदि हैं। मैं आपका शरणागत भक्त हूँ प्रभु, लेकिन कृपा करके बताइए आप किसका ध्यान कर रहे हैं? जब युधिष्ठिर की प्रार्थना सुनी तो भगवान कृष्ण मुस्कुराए। देखिए, कृष्ण जब कुछ भी कहें तो मुस्कुराते हैं, उनका मुस्कुराना गजब है। हँसी तम मधुरम। और मुस्कुरा कर कहते हैं कि भैया, इस समय बाण सैया पर बाबा लेटे हैं, श्री भीष्म पितामह लेटे हैं और दर्द से करा रहे हैं, लेकिन उनका मन, उनका ध्यान मुझ में है। जब उनका मन मुझ में है तो मेरा मन भी उसमें है। वो मेरा ध्यान कर रहे हैं, मैं भी उसका ध्यान कर रहा हूँ। आपको एक बात बताऊं युधिष्ठिर, जब तेईस दिन तक अपने गुरु परशुराम के साथ इन्होंने युद्ध किया तो भी वो परास्त नहीं हुए थे। और वे ही भीष्म आज सारी इंद्रियों की वृत्तियों को एक करके बुद्धि के द्वारा मन को अपने अधीन करके मेरी शरण में आ गए हैं। इसलिए मेरा मन भी आज उनमें लग गया है और मैं मन से आज भीष्म पितामह के पास पहुंच गया हूं और मैं उन्हीं का ध्यान कर रहा हूं। तो दोस्तों, ये बात बिल्कुल पक्की है, जब आप मन से भगवान का ध्यान करते हैं, उन्हें याद करते हैं, तो भगवान भी जरूर याद करते हैं। और श्रीमद् भगवत गीता का एक श्लोक है, वो मैं आपको बता दूं, उसकी एक पंक्ति कहते हैं भगवान कृष्ण कि ये यथा मां प्रपद्यन्ते तांस्तथैव भजाम्यहम्। कि हे अर्जुन, जो भक्त मुझे जिस प्रकार भजते हैं मैं भी उसको उसी प्रकार भजता हूँ। देखिए कितनी प्यारी बात भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जो मेरा भजन करता है मैं भी उसका भजन करता हूँ, जो मुझे याद करता है मैं भी उसे याद करता हूँ। ये भगवान का प्रिय वाक्य है, तो आप भी दिल में बसा लेना।
कभी मत सोचना कि केवल आप ही भगवान को याद करते हैं। अगर आप भगवान को याद करेंगे तो भगवान भी आपको ज़रूर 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 याद करेंगे, ये बात पक्की है। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो मैं आप तक लाया कि क्या भगवान हमें याद करते हैं। आशा करता हूँ अब तो आप समझ गए होंगे कि हाँ, भगवान हमें याद करते हैं। इस बात में तनिक भी संदेह नहीं है और करना भी मत। आपके लिए मैं दूसरे चैनल पर हरे कृष्णा रस पर प्रत्येक रविवार को वीडियो डालता हूँ। आप परसों एक नया वीडियो देखना, आप सुनोगे तो आपको आनंद आएगा, शाम को चार बजे हरे कृष्णा रस पे। तो आज के वीडियो को यहीं विराम। आपको मेरा प्रणाम। जय सिया राम, जय जय श्री राधे।